मेरे परम पिता परमात्मा सदा शिव निराकार। ओ आनंद के सागर, तेरी महिमा अपरंपार। मेरे परम पिता परमात्मा, मेरे परम पिता परमात्मा सदा शिव निराकार। परम पिता परमात्मा सदा शिव निराकार। ओ आनंद के सागर, तेरी महिमा अपरंपार, महिमा अपरंपार, तेरी महिमा अपरंपार।
महिमा
मेरे परम पिता परमात्मा। तुम सृष्टि के ज्ञाता हो, वरदानों के दाता हो। तुम सृष्टि के ज्ञाता हो, वरदानों के दाता हो। हम तुमको पाकर पाए, हम तुमको पाकर पाए, गति सदगति उपहार। महिमा अपरंपार, तेरी महिमा अपरंपार।
महिमा
मेरे परम पिता पर।
कोरोना का काल चल रहा है और इसने वैसे तो बहुत सारी नकारात्मक बातें हैं, लेकिन सकारात्मक चीज़ ये हुई कि हम सब जो अपने अपने कार्यों में व्यस्त थे, कुछ वक्त अपने लिए मिला, प्रभु के लिए मिला, स्वयं को जानने, सत्य को जानने के लिए मिला, तो ये इसका बहुत ही सुंदर सकारात्मक पहलू है। और इसके माध्यम से ही ये सुंदर फुलवारी भी तैयार हुई है, क्योंकि यदि ये परिस्थिति ना आती तो शायद सभी यहाँ वहाँ बिखरे होते और अपने कार्यों में ही व्यस्त होते। तो हर चीज का एक सकारात्मक पहलू तो है ही, जिसकी ओर ही हम सबको देखना चाहिए। मैं आशा करता हूँ और विश्वास रखता हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। और बाबा ने तो कहा है कि जो याद में रहते हैं वो सदा ही सेफ हैं, सदा ही सुरक्षित हैं। बाबा का एक सुंदर महावाक्य है कि अंत काल में, विनाश काल में, जब चारों ओर हाहाकार की स्थिति होगी तो भी जो बच्चे योग युक्त होंगे उनके कदम उधर ही बढ़ेंगे, उधर ही जाएँगे जिधर सेफ्टी होगी। यदि योग युक्त नहीं है तो फिर कदम कहीं भी जा सकते हैं। यदि योग युक्त हैं तो न केवल स्वयं सुरक्षित होंगे, लेकिन आसपास की अनेक आत्माएँ जो हमारे ओरे में होंगे वो भी सुरक्षित हो जाएँगे। और बाबा तो ये भी कहते हैं कि चाहे संसार में कुछ भी हो, लेकिन तुम ब्राह्मणों के लिए, तुम बच्चों के लिए जिन्होंने भगवान को अपना बना लिया, दिल से मेरा बाबा कहा, उनके लिए सब कुछ अच्छे से अच्छा होगा। बिल्ली के बच्चों की जो बात हम सुना करते थे वो भी बाबा एग्जाम्पल देते हैं कि चाहे चारों ओर आग थी, भट्टी तप रही थी, बिल्ली के बच्चे मटके में थे, लेकिन फिर भी सुरक्षित रहे। तो सुरक्षित रहना अर्थात पूरी तरह से मन, बुद्धि हमारा एक के साथ कनेक्टेड रहेगा। संसार में कुछ भी हो, उसकी आंच, उसके जो दुख के वाइब्रेशंस हैं वो हम में नहीं आएँगे। इसीलिए आज का विषय भी रखा गया है निरंतर याद। यद्यपि आप सब अभी प्रारंभ कर रहे हैं, शुरुआत कर रहे हैं इस ज्ञान मार्ग में चलने का, लेकिन फिर भी एक सुंदर लक्ष्य, निरंतर याद और उसकी सुंदर युक्तियां। भक्ति मार्ग में मैंने कईयों को देखा है और आपने भी देखा होगा कि निरंतर जैसे वो मंत्र का जाप करते रहते हैं, कोई भी कार्य कर रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर कई बार मुख से उच्चारण करते हैं, कई बार मन से ही उनके मन में किसी मंत्र का जाप चल रहा होता है। वाल्मीकि जी के बारे में भी हम जानते हैं, राम राम की जैसे धुन लगा दी। नारद जी को भी हम देखते हैं, सिर्फ उनके मुख में नारायण नारायण ही होता है। कईयों को आपने देखा होगा जो हाथ में जैसे एक छोटी सी पोटली रखते हैं, माला फेरते रहते हैं, फेरते रहते हैं, हाँ, मंत्र का जाप करते रहे, अजपा जाप। और ये अजपा जाप इस बात को प्रूफ करता है कि हम सबने भी निरंतर याद की अपनी स्थिति अवश्य बनाई संगम युग में, जिसका ही यादगार अजपा जाप के रूप में चल रहा है, निरंतर जैसे एक में हम रत रहें, उस यादगार रूप में चल रहा है। लक्ष्य निरंतर याद का एक ऊँचा लक्ष्य है। और कई बार बाबा ये कहते हैं कि अंत में जाकर के तुम्हारी याद की स्थिति निरंतर होगी, लेकिन आज तो आपने टॉपिक ही यही रखा है, तो क्या हम अंत में जाकर बनेंगे या अभी हमें बनना है? अब अंत का समय तो आ भी गया ना। संसार की स्थितियाँ हम देख रहे हैं, आप किसी भी फील्ड को देख लो तो ऐसा लगता है कि बिल्कुल अंत में हम खड़े हैं, बारूद की ढेर पे बैठे हुए हैं, पता नहीं कब कौन सी चिंगारी सारे संसार को इधर से उधर कर दे। तो अंत की स्थिति तो आ ही गई है। अच्छा, वो अंत चलो कभी भी हो, लेकिन मेरा अंत तो मैं कभी भी नहीं कह सकता ना कि नहीं अभी तो मैं 5 साल, 10 साल, 20 साल, 50 साल रहूँगा। नोबडी can say कि कल क्या होगा। हाँ? मेरे पास केवल आज का ही पल है, हाँ? वर्तमान पल ही है, कल क्या होगा नहीं कहा जा सकता। अभी तो आप देख ही रहे हैं ना कितने यंग यंग लोग, एज की कोई बात ही नहीं रही है कलयुग में। बच्चे हों, जवान हों, उन्हें आप अपने चारों तरफ जाते हुए देख रहे होंगे, उनके माता-पिता, उनके ग्रैंड पेरेंट्स सभी हैं, लेकिन बच्चे, युवा किसी भी कारण से अंत हो रहा है, जा रहे हैं। तो अंत की हम इंतजार में नहीं, लेकिन अपने वर्तमान में ही निरंतर याद की स्थिति की ओर बढ़ते हुए चलें, तब तो अंतमति सोगति होगी। लंबे काल का अभ्यास होता है, तब जाकर के अंतमति सोगति की स्थिति तक हम पहुँचते हैं। इसीलिए हम इसे अपना लक्ष्य जरूर बनाएँ। साथ ही हमारा वायदा है बाबा के साथ, परमात्मा के साथ, तुझ संग खाऊं, तुझ संग खेलूं, तुझ संग बैठूं, तुझ संग हर कर्म करूँ, बस तू ही तू, बस तू और मैं। वायदा है ना हमारा।
तो ये वायदा भी हमें निरंतर याद की ओर बढ़ाने के लिए ही है। बाबा ने ये वायदा हमसे लिया ही इसलिए है ताकि हम निरंतर योगी बन सकें कि बस वो और मैं। तो अपने वायदे को हम सबको निभाना है और ये वायदा हमें निरंतर योगी बनाने वाला है। बाबा हमेशा ये भी कहते हैं, उनकी आश है। आपने बाबा की मुरली में एक बार ये बात सुनी होगी, बाबा पूछते हैं खुश हो? और हम सब कहते हैं हाँ जी बाबा हम खुश हैं। तो फिर बाबा अगला प्रश्न करते हैं, सदा खुश हो? तो खुश है में सभी हाथ उठा देते हैं। जब बाबा कहते हैं सदा खुश रहते हो, तो फिर वो हाथ जो उठे हुए थे उनकी संख्या कम हो जाती है। याद में रहते हो? हाँ जी बाबा हम याद में रहते हैं। सदा याद में रहते हो? तो फिर से हम अंदर चले जाते हैं कि मैं सदा हूँ या नहीं हूँ। तो बाबा की आश, बाबा की चाहना सदा, फॉरएवर। और बाबा कहते हैं कि तुम योगी जीवन वाले हो, योगी जीवन वाले। और जीवन तो सदा का होता है ना। तो बाबा कहते हैं तुम दो घंटे के, चार घंटे के योगी नहीं, योगी जीवन वाले हो। जीवन अर्थात निरंतर। यदि मैं ब्राह्मण हूं, मैं अपना सरनेम दुबे लिखता हूं, चौबे लिखता हूं, त्रिपाठी लिखता हूं, तिवारी लिखता हूं। क्या मैं क्षत्रिय हूं? मैं सिंह लिखता हूं, ठाकुर लिखता हूं। या मैं वैश्य हूं? मैं अपना जायसवाल, अग्रवाल, बंसल आदि लिखता हूं। तो मैं जीवन भर वही लिखूंगा ना। मेरे नाम के सामने दुबे है तो वो एक साल के बाद चौबे नहीं हो जाएगा, एक साल के बाद वो अग्रवाल नहीं हो जाएगा, नहीं? या दो साल के बाद जो बंसल जी हैं वो चौबे जी <laughs> नहीं हो जाएंगे। जीवन है, एक आइडेंटिटी बन गई है तो वो रहेगी। तो बाबा इस प्रसंग को लेते हुए, इस उदाहरण को लेते हुए हमें समझाते हैं कि तुम भी योगी जीवन वाले बनो। और लास्ट सो फास्ट जाना है। जैसे आप सब अभी बाबा के नए नए बच्चे हैं, आप में उमंग है, उत्साह है, लगन है और इसे हमेशा हमें कायम रखना है। तो बाबा ने कहा है लास्ट सो फास्ट जाना है, फर्स्ट में आना है, तो निरंतर योगी बनो। जैसे जब तक जीवन है तब तक शरीर और आत्मा साथ साथ हैं, वैसे ही योग तुम्हारे साथ, जीवन के साथ जुड़ा हुआ हो। योग अलग हो और जीवन अलग हो ये नहीं। जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड हैं, जुड़े हुए हैं, वैसे ही योग तुम्हारे साथ जुड़ा हुआ हो, वैसे तुम बाबा के साथ जुड़े रहो। क्यों बाबा इतना एम्फेसाइज करते हैं इसे, योग को?
क्योंकि योग फाउंडेशन है, आधार है। बाबा के ही महावाक्य हैं, योग फाउंडेशन है। यदि ये फाउंडेशन कमजोर है तो फिर कभी भी ब्राह्मण जीवन रूपी जो इमारत है गिर सकता है, क्योंकि ज्ञान पर्याप्त नहीं है, सेवाएँ कर लेना पर्याप्त नहीं, वो सब हमारे सब्जेक्ट हैं, लेकिन योग हमें मजबूत करता है, शक्तिशाली बनाता है, कनेक्टेड रखता है। योग है तो हमारे लिए धारणाएँ सहज हो जाती हैं, योग है सेवाएँ सहज होती रहती हैं। इसीलिए इसकी महत्ता को हमें समझना है। क्यों निरंतर योग? तिरसठ जन्मों के विकर्मों का बोझ है हमारे सिर के ऊपर। तिरसठ जन्म, ना जाने क्या क्या हमने किया होगा। हाँ, बाबा यदि बताएँ तो वो देख के हमारा माथा ही भारी हो जाएगा कि बाप रे मैंने ये ये किया, इतने इतने भी कर्म किए। बाबा नहीं बताते हमें, बस ये कह देते हैं तिरसठ जन्म पाप कर्म हुए हैं, उसका बोझ है। हमें बोझिल नहीं होना है, ज्ञान रखना है। और बाबा ने कहा योग से इस बोझ को तुम्हें हटाना है। तो क्या आधे घंटे, एक घंटे, दो घंटे के योग से हम इस तिरसठ जन्मों के विकर्मों को नष्ट कर पाएँगे? अंतिम वेला है तो निरंतर योग से हम अपने विकर्मों को नष्ट करते जाएँ। या तो योग बल से ये नष्ट होगा या भोग बल से। तो हम सबको तो योग बल से नष्ट करना है ना, इसीलिए निरंतर योग जरूरी है। इसलिए निरंतर योग जरूरी है क्योंकि अब संसार का वातावरण दिन ब दिन नेगेटिव होता जाएगा, माया का प्रभाव बढ़ता चला जाएगा, पाँचों विकार, पाँचों तत्व फुल फोर्स में वार करेंगे। ऐसे में जो योग युक्त होंगे निरंतर, वो इस वार से मुक्त अप्रभावित रहेंगे, सेक नहीं आएगी। अपने जो विकार हैं, जो अंदर हैं, उन विकारों के ऊपर भी विजय प्राप्त सहज कर पाएँगे। वो विकार भी जैसे दास दासी बन जाएँगे, विकार भी जैसे ट्रांसफॉर्म होते जाएँगे। बाबा कहते हैं जो काम विकार है शुभ भावना में परिवर्तित होता जाएगा। तुम्हारा जो मोह है वो अनासक्त वृत्ति में एक के साथ मोह में परिवर्तित होता जाएगा। तो सारे विकारों के रूप परिवर्तित केवल योग से होंगे, अन्यथा आदतें और संस्कार हावी हो जाते हैं जो इतने समय से चले आ रहे हैं। आप देखेंगे यदि ये थोड़ी देर हल्के हो जाओ, आप योग युक्त नहीं है, आप देखेंगे संसार का आकर्षण होने लगता है, कोई भी अंदर के जो संस्कार हैं वो जागृत हो जाते हैं और बाद में हम अपने आप को जब चेक करते हैं तो पाते हैं अरे बाबा तो कहते हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए था, ऐसा हो गया। क्यों? योग युक्त नहीं है। क्यों? बाबा का साथ नहीं है, हाथ नहीं पकड़ा हुआ है, इसलिए ये हो जाता है। इसीलिए योग युक्त रहेंगे तो सांसारिक प्रभावों से मुक्त हो जाएँगे।
अनेक भटकती हुई जो आत्माएँ हैं या फिर जो शरीर में भी हैं लेकिन दुखी हैं, तकलीफ में हैं, उन सबको भी हम दे पाएँगे, जिसे बाबा कहते हैं सकाश दो। आत्माएँ दुखी हैं, अशांत हैं, परेशान हैं, तकलीफ में हैं, कष्ट में हैं, उन सबको तुम्हारी सकाश की जरूरत है। तो चाहे देह में रहती हुई आत्माएँ, भक्त आत्माएँ हो या संसार की अन्य आत्माएँ हो, आप देख रहे होंगे, हम लोग तो मधुबन में हैं, वो इंटरेक्शन वैसा नहीं हो पाता जैसे आप अपने आसपास देखते होंगे। कितनी तकलीफ है, दुख है। कोई भी घर ऐसा नहीं है जहाँ दुख ना हो। आप एक, एक भी घर ऐसा बता दें जहाँ कोई ना कोई दुख ना हो, कहीं छोटा या बड़ा वो है, अंदर से खोखले हैं, खाली हैं। हमारी सकाश की जरूरत कैसे दे पाएँगे? जब पावर हाउस से कनेक्टेड हैं तब हम लाइट हाउस माइट हाउस बन के दे पाएँगे। इसलिए निरंतर योग की जरूरत है, इसलिए निरंतर योग की जरूरत है कि भगवान मुझे यूज कर सकें। भगवान निराकार है ना, उन्हें भी तो माध्यम की आवश्यकता है। आए मेरे तन में वो वाली बात नहीं, लेकिन ऊपर से भी यदि मैं मन बुद्धि से फ्री हूं, उनसे कनेक्टेड हूं, बाबा संसार में ना जाने कहां कहां मेरी सेवा ले लेंगे। भगवान के काम आ जाऊं मैं। यदि योग युक्त हूं तो उनके काम आऊंगा, और यदि यही मैं एंगेज हूं संसार में तो फिर वो मुझे यूज नहीं कर पाएँगे। आपका फोन यदि एंगेज है, मैं बार-बार आपको फोन लगाऊं तो बार-बार तो वो यही कहेगा ना कि सामने वाला जिसे आप फोन कर रहे हो उसका फोन एंगेज है। अब बाबा को भी मेरी जरूरत है और वो मुझे फोन कर रहे हैं कि बच्चे कहाँ पे हो, यहाँ चलना है, यहाँ सकाश देना है, यहाँ आत्माओं को जरूरत है, ये करना है, और मैं ऑलरेडी यहाँ एंगेज हूँ, अपने कामों में एंगेज हूँ, अपने पास्ट में एंगेज हूँ, अपने फ्यूचर में एंगेज हूँ, अन्य बातों में एंगेज हूँ। बाबा मुझे यूज नहीं कर पाएँगे। इसलिए याद उसके साथ, याद अर्थात मैं उनके साथ हूं, उनके साथ कंबाइंड हूं, तो वो मुझे यूज करेंगे ना। जब दादी गुलजार जी अव्यक्त हुई तो दादी जी के बारे में सभी कितने सुंदर सुंदर अनुभव अपने शेयर कर रहे थे। उनमें से एक बात मैं शेयर करूंगा आपके साथ कि जैसी बाबा ने, दादी के वैसे प्रारंभ से ही संस्कार ऐसे थे कि बिल्कुल, अ, अपने आप में मग्न रहना, सरल शीतल, कोई तेरा मेरा नहीं, कोई सांसारिक बातें नहीं। लेकिन जब बाबा ने अपना माध्यम बनाया तब दादी ने एक और विशेष चीज, अपनी मैंपन को पूरी तरह समाप्त कर दिया। मैं हूं ही नहीं, बाबा बाबा बाबा, बाबा का रथ है, बाबा जो कराए। उनकी क्लास भी आप सुने तो बाबा की जो मुरलियां हैं उन्हीं की बातें दादी का करती थी। मतलब अपनी आइडेंटिटी को पूरी तरह, अपने मैंपन को पूरी तरह समाप्त कर दिया।
तब तो भगवान ने यूज किया ना इतने वर्षों तक। यदि मैंपन होता, मेरी भी अपनी आइडेंटिटी हो, मैं भी ये हूं, मैं भी ये हूं, तो वो भगवान जिस रूप में यूज करना चाहते थे वो नहीं हो पाता। एक सुंदर एग्जाम्पल हम सबके लिए। हम भी तो बाबा को ऑफर करें ना अपने आप को इसी रूप में कि मैं नहीं, मैं बहुत जी लिया, हाँ, और मैं क्या कर सकता हूँ, मेरी अपनी क्या पहचान है, नहीं अपनी पहचान नहीं, उसकी पहचान बन जाए, उसके माध्यम बन जाए। अपने आप को ऑफर करें कि बाबा मैं भी हूं ना, आप मुझे जहां चाहें यूज करें, मैं हूं, ऑलवेज अवेलेबल फॉर you. फिर देखें कि कैसे एक सुंदर स्थिति बनती चली जाती है। जो आज हम बात कर रहे हैं ना कि एक हमारी रचनात्मक युक्तियां, आप अपने आप को ऑफर कर दो, फिर देखें कि उनकी जो टचिंग है, उनकी जो वाइब्रेशंस हैं, उनकी जो शक्तिशाली प्रवाह है, वो आपको नित्य नए नए सुंदर सुंदर अनुभव कराते रहेंगे, सुंदर सुंदर विजन देते रहेंगे, आपको ऊपर ही रखेंगे, आपको नीचे आने की जरूरत नहीं होगी। नए से नए अनुभव, क्योंकि दो चीजें होती हैं देखिए, एक होता है कि हम खुद क्रिएट करते हैं कुछ विजन कि मैं अभी ऐसे इस स्वमान के साथ मैं ऐसे योग करूं, ऐसे योग करूं, मैं विजन बनाता हूं। और एक होता है जो बाबा अपनी तरफ से हमें देते हैं, गिफ्ट हो, होती है वो हमारे लिए, वरदान होता है भगवान का, और वो श्रेष्ठ है, वो हमेशा होता है। फिर जब वो उस स्थिति में आप स्थित हो जाते हैं तो फिर वो लंबे काल एक आनंद की स्थिति होती है। दोनों करें हम, क्योंकि हम पुरुषार्थी भी तो हैं ना, हमें पुरुषार्थ भी करना है। हम खुद भी एक सुंदर चिंतन के माध्यम से विजन बनाया करें। लेकिन ये जो स्थिति मैंने कही आपको कि हम ऑफर कर दें अपने आप को, उसके आगे अर्पित कर दें, तो सब कुछ उसका हमारा हो जाता है। इसलिए हम निरंतर योग की ओर बढ़ें, चिंतन कीजिएगा। लेकिन एक बात हम अपने आप से अवश्य पूछें, बेसिक कुछ बातें, यदि हम उस हाईएस्ट अवस्था तक पहुंचना चाहते हैं। यूं तो बाबा कहते हैं कि मेरे सबसे ज्यादा मददगार बच्चे वो हैं जो मुझे 8 घंटे याद करते हैं, और आज हम उससे भी आगे एक निरंतर की बात कर रहे हैं। इसलिए एक बात अपने आप से हमें जरूर पूछनी चाहिए कि क्या सचमुच मैं निरंतर योगी बनना चाहता हूं? क्या ये मेरे जीवन का एक ध्येय है, लक्ष्य है?
यदि मैं सचमुच चाहता हूँ कि मैं निरंतर योग युक्त रहूँ, तो उस ओर मेरे कदम ऑटोमेटिक बढ़ेंगे, क्योंकि जैसा लक्ष्य होता है वैसे लक्षण आते जाते हैं। और जब हम लक्ष्य रखते हैं तो उसके लिए हम प्लानिंग भी करते हैं। इसीलिए हम इस विषय पर अपने आप से पूछें कि सचमुच मेरा दिल इस बात को स्वीकार करता है कि मैं निरंतर योग कर सकता हूं, और इस रूप से इसे स्वीकार करें, यदि बाबा ने कहा है तो मैं कर सकता हूं, मुझे करना ही है, और कल पहले भी मैंने किया था, इसीलिए बाबा अभी मुझे ये कह रहे हैं। कोई भी माता पिता अपने 8 साल 10 साल के बच्चे को फोर व्हीलर नहीं दे देते कि जा तू सरपट दौड़ा के आ, मार्केट ले जा इसे। उन्हें पता है कि वो छोटा बच्चा अभी योग्य नहीं है, इसीलिए उसे वो फोर व्हीलर नहीं देंगे। वो जब 18 का हो जाएगा तब ठीक है, हाँ अब तो चला सकता है, उसे पहले उसे भले सिखा देंगे, लेकिन उसे सड़क पे निकलने तभी देंगे जब वो 18 का हो जाएगा। पेरेंट्स जानते हैं कि बच्चे से क्या कराना है, क्या नहीं कराना है, क्या इसकी क्षमता है, क्या इसकी क्षमता नहीं है। और यदि बाबा ने हमें ये कहा है कि तुम्हें निरंतर योगी बनना है, तो ये हमारी क्षमता है, हम कर सकते हैं और हमने कल्प पहले किया है। ये एक सुंदर सी स्मृति है हमारे पुरुषार्थ के लिए, कल्प पहले की स्मृति कि कल पहले भी मैंने किया है, नथिंग न्यू, फिर से मुझे जस्ट रिपीट करना है। सहज हो जाता है फिर उस कार्य को करना हमारे लिए। लक्ष्य बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे जीवन का क्या लक्ष्य है, वो बात हमारी हमारे संकल्प को, बोल को, कर्म को, दिनचर्या को, पूरे जीवन को प्रभावित करता है। संसार में हम हैं, कई लक्ष्य हो सकते हैं, लेकिन मैंने प्राथमिकता किसे दी है? अपने इस पुरुषार्थ में, अपने इस ब्राह्मण जीवन में प्राथमिकता किस चीज को दी है? यदि मैंने प्राथमिकता इसे दी है तो निश्चित रूप से मैं उस ओर बढ़ूँगा और ये मेरे लिए सहज हो जाएगा और तभी इस विषय पे आगे बढ़ना हमारे लिए उचित भी होगा। तो न केवल लक्ष्य बना लें क्योंकि भगवान ने कहा है, लेकिन उस लक्ष्य के, के प्रति अपने आप को डेडिकेट करें। दृढ़ता होनी चाहिए। कई बार बहुत उमंग उत्साह में हम आ जाते हैं कि बस अब मैं करके दिखाता हूं। 2 दिन 4 दिन हम बहुत अच्छे से करते हैं, उसके बाद फिर धीरे-धीरे डाउन होते चले जाते हैं। दृढ़ता करना ही है, बनना ही है, एक डेडिकेशन, एक धुन, उसकी जरूरत है। तो ये चीज हमारे लिए सहज होती जाती है। दृढ़ता कैसी? कुछ वर्ष पहले हमारे जो पुराने भाई बहनें जुड़े हुए हैं उन्हें याद होगा, बाबा ने कहा जब तक तुम 8 बार दिन में पांचों स्वरूपों का अभ्यास नहीं कर लेते तब तक सोना नहीं है।
आठ बार ही बाबा ने कहा था। और ये देखा गया कि कई भाई बहनें जो नहीं कर पाते थे, रात को बैठ के उसे कंप्लीट करते थे अपने बिस्तर में जाने से पहले। बाबा ने ये भी कहा, चार घंटे जब तक योग नहीं हो जाता सोना नहीं है। सब अपने योग का चार्ट पूरा करते थे, उसके बाद सोने जाते थे। ये दृढ़ता है। जब तक हम नहीं करेंगे तब तक बिस्तर पे नहीं जाएँगे, सोने नहीं जाएँगे। दृढ़ता। कुछ वर्ष पहले बाबा ने कहा, बारह बार हाँ, अशरीरी स्थिति, निराकारी स्थिति, बारह बार फरिश्ते स्थिति, ये तुम्हें करना है। जब तक मैं नहीं कर लेता तब तक ये नहीं करूँगा। हम अपने अंदर दृढ़ता लाएँ। जब दृढ़ता लाएँगे तो वो कार्य हमारे लिए सहज होता चलेगा। इस बात का हम विशेष करके ध्यान रखें। साथ ही दूसरी महत्वपूर्ण बात, यदि हम निरंतर याद की बात करते हैं तो एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर है प्यार, स्नेह। बाबा कहते हैं कि जहाँ मोहब्बत है वहाँ मेहनत नहीं है। यदि स्नेह है तो याद भुलाना मुश्किल है, याद करना मुश्किल नहीं है। प्यार होना चाहिए। जिससे हमारा प्यार होता है उसके साथ हम कोशिश करते हैं ना कि ज्यादा से ज्यादा उसके साथ हम टाइम स्पेंड करें, उसी को देखें, उसी के साथ बैठें, उसी के साथ बातें करें, मतलब जो भी बातें हम करें लेकिन उसके साथ रहें, उससे ही शेयर करें, हम ये चाहते हैं ना। सुबह से लेके रात तक भले हम एक लॉन्ग ड्राइव पे चले जाएँ, ऐसा लगता है कहीं हम बैठे रहें, हाँ, अनुभव होगा आपको। प्यार है तो साथ रहना, याद करना सहज हो जाता है। लैला मजनू का एग्जाम्पल बाबा देते हैं, हीर रांझा का एग्जाम्पल देते हैं। वो साथ नहीं रहते थे, दूर रहते थे, लेकिन खाते पीते उठते बैठते हीर को रांझा, लैला को मजनू दिखाई देता था। प्यार, प्यार। आपने भक्ति मार्ग के कई चित्र देखे होंगे। मीरा जैसे बैठी हुई हैं, अम, झरने के किनारे बैठी हैं या सरोवर के किनारे बैठी हैं, पानी में अपना मुख देख रही हैं, लेकिन उस उनकी छवि, मीरा की छवि मीरा को दिखाई नहीं दे रही है, ना देखने वालों को दिखाई दे रही है, वो छवि श्री कृष्ण की दिखाई दे रही है। याद, ऐसी याद है, ये प्यार है ना। तो जहाँ प्यार है, बाबा ने कहा, वहाँ निरंतर याद सहज है। दिल का प्यार, अटूट प्यार, कि वही तो है मेरा संसार, वही तो है मेरा पालनहार, तारणहार, जिसे मैं इतने वर्षों से जन्म जन्मांतर से ढूंढ रहा था, ढूंढ रही थी, वो अब मुझे मिल गए हैं। संसार को तो बहुत देख लिया, बहुत जी लिए, बहुत भोग लिया, अब उसे देखना है, उससे सुनना है, उससे बातें करनी है, उसके साथ रहना है, उसके साथ पल बिताने हैं। इस संसार में बहुत रह लिया, अब तो मैं ऊपर रहूँ उसके पास।
सूक्ष्म तन में रहूँ, परम धाम में रहूँ, कभी मैं उनके पास, कभी वो मेरे पास। प्यार है तो अटूट नाता जुड़ जाता है और वो निरंतर की ओर हम बढ़ सकते हैं। जैसे भक्तों की बात कही, जैसे प्रेमी प्रेमिकाओं की भी बात कही कि वो सदा साथ रहते हैं, दिल की बातें भी एक दूसरे से शेयर करते हैं, हर चीज, सुख में भी साथ हैं तो दुख में भी साथ हैं, जय में भी साथ हैं तो पराजय में भी साथ हैं, कोई रोना नहीं, बस तुम साथ हो ना, और कुछ नहीं चाहिए, बस तुम्हारा साथ, तुम्हारा हाथ, ये दिल का एक प्यार। और ये प्यार होता है जब हम उसके उपकारों को, उसके देन को याद करते हैं, उन्होंने जो हमें दिया है उसे याद करते हैं, तो ये हमारे प्यार का जो नाता है वो प्रगाढ़ होता चलता है। बाबा ने कहा जब सर्व संबंध एक से हैं तो याद निरंतर हो सकता है। सर्व संबंध तो वही हमारा संसार है, तो सर्व संबंधी भी तो वही है ना। तो सर्व संबंधों से जब हमारी एक याद रहती है, हमारी याद निरंतर होती चलती है। इसलिए अपने प्यार को हम देखें, प्यार को चेक करें। यदि प्यार में संपूर्ण है, परफेक्ट है, हंड्रेड परसेंट है और किसी से नहीं, कुछ नहीं चाहिए, ये स्थिति बनती चलेगी ना, तो बस हम निरंतर की ओर बढ़ जाएँगे। अभी मनुष्यों से, हाँ, कुछ वस्तुओं से, कुछ वैभवों से, कुछ संसार में ये भी चाहिए वो भी चाहिए, हर जगह से यदि कनेक्टेड है तो प्यार परसेंटेज में आ जाता है। परसेंटेज नहीं, संपूर्ण प्यार मेरा उससे हो, याद निरंतर होगी। साथ ही एक वैराग्य की स्थिति आवश्यक है यदि हम निरंतर याद की ओर बढ़ना चाहते हैं तो। वैराग्य, बाबा रोज की मुरलियों में कहते हैं, कहीं ना कहीं ये बात आ ही जाती है, पुरानी दुनिया से अब अपना मुख मोड़ लो। ये पुरानी दुनिया तो अब गई की गई, ये तो कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान से कोई अपना दिल थोड़ी लगाता है, कोई कब्रिस्तान में जाके थोड़ी बैठता है, वहाँ कोई घर थोड़ी बनाता है। कब्रिस्तान में थोड़ी देर के लिए गए और निकल गए, पूरी दुनिया कब्रिस्तान है, भगवान उवाच। पूरी दुनिया अब जाने वाली है, यहाँ से नहीं बच्चे, ये तो जड़ जड़ीभूत हो गया है। तुम नई दुनिया, मैं तुम्हारे लिए स्वर्ग बना रहा हूँ, नई दुनिया बना रहा हूँ, तुम वहाँ अपनी बुद्धि का योग लगाओ, उसे याद करो, हाँ? तुम्हारा मुख वहाँ होना चाहिए, मेरा मुख कहाँ है? अभी भी संसार में यदि प्राप्तियाँ कुछ देख लूँ, कुछ सुन लूँ, कुछ जान लूँ, ठीक है, इंफॉर्मेशन के लिए मेरा फील्ड है, जानकारी के लिए थोड़ी जानकारी है, जितना आवश्यक है। बाबा भी न्यूज़ सुना करते थे ये जानने के लिए कि संसार का क्या हाल है, लेकिन उसी में रत हो जाना या इंटरेस्ट लेना, हम वैराग्य को हाँ अनलिमिटेड डिसइंटरेस्ट कहते हैं अपने यहाँ इंग्लिश में। डिसइंटरेस्ट, कोई इंटरेस्ट नहीं, देखने में इंटरेस्ट नहीं, सुनने में इंटरेस्ट नहीं, बोलने में। इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने आप को बिल्कुल आइसोलेट कर लें। हाँ? रमणीकता और गंभीरता, वैराग्य के साथ साथ बाबा मधुबन निवासी कहते हैं हम सभी को मधुबन, जिसमें दोनों चीजें हैं, मधु अर्थात स्वीटनेस, वन अर्थात वैराग्य की स्थिति। तो दोनों हैं, हम राज ऋषि हैं, राजा भी हैं और ऋषि भी हैं, मधुर भी हैं और साथ साथ विरक्त भी हैं, वैरागी हैं, अर्थात संसार से डिटैच, अटैच नहीं। ये मुझे खींचे नहीं, यदि खींचेंगे तो फिर हम निरंतर कैसे योग युक्त हो पाएंगे। वैराग्य की स्थिति और साथ ही साथ प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, बार बार की प्रैक्टिस, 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 प्रैक्टिस। ये प्रैक्टिस हमारे प्रैक्टिकल जो हम चाहते हैं कि हम बाबा की याद में निरंतर रह सकें, वो हमारे लिए सहज हो जाएगा। कहते हैं ना, practice makes a person perfect. जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे वो परफेक्शन आएगी। महाभारत में एक प्रसंग बताते हैं कि जब ये कौरव और पांडवों का की बात जो हो गई थी और पांडवों को उन्होंने भेज दिया था कि जाओ जंगल में, और उनको जाना पड़ा था। तो ये जंगल में थे सारे पांडव। एक दिन जब ये सो रहे थे सभी, तो रात को कुछ खटर-पटर की आवाज आई किचन से। तो अर्जुन की आंख खुल गई, उन्हें लगा कि शायद कोई जंगली जानवर आ गया होगा। वो गए किचन में, वहां उन्होंने जलाई जो भी वहां उनके पास साधन रहे होंगे, मोमबत्ती हो या फिर दिया हो, सलाई हो, व्हाटएवर। तो जैसे ही प्रकाश हुआ, उन्होंने देखा कि भीम जी बैठे हुए हैं और खा रहे हैं। इतना अंधेरा था कि अपना हाथ ही नहीं सूझ रहा था, लेकिन भीम बैठे थे और खा रहे थे मजे से, जो जो चीजें जहां जहां रखी थी वहां। तो अर्जुन ने कहा कि भैया, इतने अंधेरे में अपना हाथ नहीं सूझ रहा है, आप इतने आराम से कैसे खा रहे हैं? तो भीम जी ने कहा कि अर्जुन, अभ्यास, मुझे अभ्यास हो गया है ऐसे खाने का, तो इसीलिए मुझे जरूरत नहीं है कि मैं यहाँ दिया जला लूं और उसके बाद खाऊं। अभ्यास सहज कर देता है किसी भी चीज को ना। जितनी हम किसी भी चीज की प्रैक्टिस करते हैं, जैसे आपने साइकिल चलाना शुरू किया, आपने फोर व्हीलर या टू व्हीलर चलाना शुरू किया, तो चलाते ही तो आप परफेक्ट नहीं हो गए ना, लेकिन जैसे जैसे आप चलाते गए, चलाते गए, चलाते गए, हाँ, साइकिल की ही बात ले लें तो पहले आप चलाए तो एक बार, दो बार, तीन बार गिरे, हाँ, पहले आप डंडी में चलाते थे, हाँ, कैंची, उसके बाद फिर अपने उस पे सामने वाले पे बैठ के, उसके बाद सीट पे बैठ के, उसके बाद आप हाथ छोड़ के भी चलाने लगे। प्रैक्टिस।
तो प्रैक्टिस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है यदि हम चाहते हैं कि योग हमारे लिए इजी हो जाए। ऐसा नहीं होगा कि हम बैठे और योग लग गया। आप कितनी प्रैक्टिस करते हैं और साथ ही साथ इन धारणाओं को जिनकी हम लोगों ने बातें की उन पर हमारा कितना अटेंशन है। बाबा ने कहा कि यदि निरंतर याद में रहना है तो तुम्हें कमल के आसन पर बैठना होगा। जो वैराग्य की बात हम कर रहे थे, वैराग्य अर्थात कमल आसनधारी। मैं संसार में हूं लेकिन संसार मुझ में नहीं है। मैं देने के लिए हूं यहाँ पे, कल्याण के लिए हूं, मैं ईश्वर के लिए हूं, अपने लिए नहीं हूं, अपनी इच्छाओं कामनाओं के लिए नहीं हूं। अब तक मेरा मुख सूर्य की तरफ जैसे नहीं था, संसार की तरफ था। और जब सूर्य की तरफ पीठ कर लेते हैं तो हमें अपनी परछाई सामने दिखाई देती है। और ये जो परछाई है इच्छाओं कामनाओं का प्रतीक है। हम उसके पीछे भागते थे, भागते थे, भागते थे, लेकिन वो कामनाएं इच्छाएं तो कभी पूरी होती ही नहीं थी ना, ना होनी थी और ना हो सकती हैं, क्योंकि आप परछाई को पकड़ ही नहीं सकते, ये फैक्ट है। लेकिन जैसे ही आप अपना मुख सूर्य की ओर कर लेते हैं, परमात्मा की ओर कर लेते हैं, उसकी ओर चलना शुरू करते हैं, तो ये सारी जो भी आपकी इच्छाएं कामनाएं थी ना, जो भी प्राप्ति चाहते थे आप संसार से, वो सारी प्राप्तियां आपके पीछे पीछे चलने लगती हैं। ये यूनिवर्सल लॉ है। जब भगवान की ओर चलते हैं सब कुछ आपके पीछे पीछे चलने लगता है, और जितना आप उनके पीछे भागते हैं वो आपसे दूर दूर ही भागते हैं। इसीलिए बाबा ने कहा कमल आसनधारी बन जाओ, डिटैच्ड, कर्म किया डिटैच हो गया। इन धारणाओं पर हमारा विशेष ध्यान हो। अब कैसे निरंतर योग की ओर बढ़ें, क्या-क्या हमारी प्रैक्टिसेस हो सकती हैं। पहली बात तो जो ब्रह्मा बाबा ने बहुत गहराई से प्रैक्टिस की, वहां से हम शुरुआत करें। अशरीरी होने का, आत्माभिमानी स्थिति की बहुत बहुत गहन प्रैक्टिस हमारी हो, क्योंकि ये बेस है। जब तक आप शरीर से अलग नहीं हैं, जब तक आप शरीर में हैं, शरीर के भान में हैं, देह के भान में हैं, तब तक देह और दुनिया ही आपको याद आएगी। और जब आप इस देह से अलग अपनी आत्मिक स्थिति में स्थित होने का अभ्यास करेंगे कि मैं आत्मा हूं और ये सब भी चारों तरफ आत्माएं हैं, मेरे भाई हैं, मैं आत्मा ही देख रही हूं, सुन रही हूं, बोल रही हूं, डिफरेंट प्रैक्टिसेस।
चाहे कभी ये शरीर एक सर्प के समान है, मैं आत्मा मणि हूँ, ये शरीर कुटिया है, मैं आत्मा ज्योति जल रही हूँ, ये मिट्टी का पुतला है, मैं यहाँ बैठी हुई हूँ आत्मा मणि, ये शरीर एक बॉक्स है, मैं इसमें हीरा हूँ। डिफरेंट प्रैक्टिसेस आप कर सकते हैं। लेकिन ये अभ्यास, जैसे ब्रह्मा बाबा ने कूट कूट के पक्का किया इसको कि मैं आत्मा, यशोदा आत्मा, ये भी आत्मा, ये भी आत्मा, ये आधार है। जितना आत्माभिमानी होंगे उतना ऊपर की ओर चलना, उतना परमात्मा से योग युक्त रहना, उतना निरंतर योग युक्त होना हमारे लिए सहज हो जाएगा। इसलिए हम इसे आत्माभिमानी स्थिति पर विशेष करके अटेंशन दें। अमृत वेले अपनी मन बुद्धि की हम दिनचर्या जरूर बना लें। दिनचर्या, जैसे तन की हम दिनचर्या बनाते हैं, वैसे ही अपनी एक दिनचर्या अपने मन की भी बना लें कि मुझे आज कैसे अपने आप को योग युक्त रखना है। अब हम तटस्थ होकर देखें, जो भी भाई बहनें जुड़े हुए हैं, कि हम अपने तन की तो दिनचर्या बना लेते हैं कि आज मुझे ये ये करना है, लेकिन क्या हम अपने मन की भी दिनचर्या बनाते हैं कि आज मुझे ये प्रैक्टिस करनी है, ये प्रैक्टिस करनी है, ये प्रैक्टिस करनी है? क्या मन की भी दिनचर्या बनाते हैं कि आज सुबह से लेके रात तक मुझे ये ये करना है? बाबा ने कहा ये, ये हमारे लिए ईश्वरीय आज्ञा है और ये निरंतर योग युक्त होने में सबसे ज्यादा मददगार है। अपने मन बुद्धि की दिनचर्या बनाओ। दिनचर्या न केवल बैठक योग, लेकिन कर्म योग की भी। अमृत वेला बैठकर हमें योग करना ही है। शाम के समय भी हमें बैठकर योग तपस्या करनी है, चाहे वो आधे घंटे हो या एक घंटे हो। ट्रैफिक कंट्रोल मधुबन का सुंदर नियम है कि हर घंटे में एक बार, हाँ, एक मिनट के लिए अपने मन और बुद्धि को बिल्कुल एकाग्र करने का अभ्यास। सारे संकल्पों को जैसे पूरी तरह रोक करके अपने आप को योग युक्त करने का, विशेष किसी स्वमान में स्थित करने का अभ्यास। या दिन भर में 5 बार बैठने की सुंदर प्रैक्टिस हम ये रख सकते हैं, बैठने का अभ्यास। बैठ करके भी जब हम योग करते हैं तो फिर हमारे योग को एक बल मिलता है। कई बार हम सोचते हैं कि केवल नहीं नहीं हम तो बाबा ने कहा चलते फिरते योग कर लेंगे, कर लेंगे, करना भी है हमें, लेकिन जब बैठ करके आप साधना करते हैं, बैठ करके योग करते हैं, तब पता चलता है कि बुद्धि कितनी एकाग्र हो रही है, कितना मैं स्थिर हो पा रहा हूं, जिस संकल्प में स्थित होना चाहता हूं मैं कितना स्थित हो पाता हूं। क्योंकि हमारी स्थिति ये होनी चाहिए, जब चाहें, जहां चाहें, जितनी देर चाहें हम अपने आप को स्थित कर सकें।
ये है हमारा योग, ये है एक स्वराज्य अधिकारी स्थिति। वो स्थिति कहाँ तक है ये हम देख पाते हैं जब हम बैठ करके योग करते हैं। आधे घंटे तो मैं योग में बैठा, एक घंटे तो मैं योग में बैठा, लेकिन मेरा मन कितनी देर बैठा, या जिस लक्ष्य को लेकर मैं बैठा उस लक्ष्य की पूर्ति मैं कहाँ तक कर पाया, उसकी गहराई में मैं कहाँ तक उतर पाया, ये हम बैठ करके देख पाते हैं। इसीलिए ऐसे नियम जरूर रखें कि बैठ करके भी हमारा सुंदर योग हो। रात को सोने से पहले भी हम, कुछ दिन पहले बाबा ने कहा था कम से कम आधे घंटे बैठकर योग कर सोने से पहले। आधे घंटे ना भी हो तो 10 मिनट, 15 मिनट, सब कुछ जैसे वाइंड अप करके कनेक्ट हो जाएं बाबा के साथ, तब तो अमृत वेला सुंदर होगा ना, श्रेष्ठ होगा। यदि उन्हीं सब विचारों के साथ हम रात को सो जाएंगे तो फिर से अमृत वेला वैसा ही होगा। तो बैठक योग और साथ ही कर्म योग का सुंदर अभ्यास, जो मन बुद्धि की दिनचर्या है आप कर्म योग के साथ जोड़ दें तो बहुत सुंदर होगा। वन टू ट्वेल्व एक बहुत सुंदर प्रैक्टिस है। 2012 में, क्योंकि 2012 था ना, तो ये सुंदर सी गिफ्ट क्लास कराते हुए मधुबन में ही ये, ये बात निकली थी चर्चा में कि 2012 में सबको 12 की गिफ्ट, 1 टू 12 की गिफ्ट, इसे आप यूज कर सकते हैं। आपने ये बात सुनी भी होगी। 1 2 3 4 गिनती के साथ आप योग का सुंदर अभ्यास कर सकते हैं। 1 शिव बाबा, 2 में हम मम्मा बाबा को लेते हैं, 3 में तीनों लोगों की यात्रा करते हैं, 4 में मधुबन के चारों धामों की यात्रा होती है, 5 में अपने पांचों स्वरूपों की हम ड्रिल करते हैं, अभ्यास करते हैं, 6 में बाबा की छत्र छाया के नीचे बैठते हैं, 7 में आत्मा के सातों गुणों की गहन अनुभूति करते हैं, 8 में आ-, आठों शक्तियों का सुंदर अनुभव और अभ्यास करते हैं, 9 में 9 ग्रहों को भी सकाश और अपने 9 दुर्गा स्वरूपों की सुंदर स्मृति में रहते हैं, 10 में अपने आप को समेटते हैं, बस करते हैं, और साथ ही साथ 10 में जो भी अपने अंदर जाके रावण के जो अंश हैं उन्हें नष्ट करने का अभ्यास करते हैं। 11 में मैं और मेरा बाबा, इसकी प्रैक्टिस होती है। 12 में हम द्वादश ज्योतिर्लिंगमों में जाके सकाश देते हैं, शिव संदेश देते हैं। तो ये एक सुंदर एक रचनात्मक युक्ति हो सकती है कर्म योग की, जो 1 से लेके 12 तक पूरे ही दिन, चाहे दिन है या रात है, आप घड़ी की सुइयों के साथ इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। योग में भी बैठते हैं तो भी इसे आप ड्रिल की तरह कर सकते हैं, 1 2 3 4 के साथ, तो आपका मन स्थिर होगा, एकाग्र होगा। इसी प्रकार से आप चार भी, चार अभ्यास कर सकते हैं सुंदर, वो भी बहुत सुंदर हैं कर्म योग की या मन बुद्धि की दिनचर्या की जो बात मैं आपसे कह रहा हूं।
हमारे शरीर की चार अवस्थाएँ होती हैं। एक होता है हम चलते हैं, दूसरा होता है हम बैठते हैं, तीसरा होता है हम खड़े होते हैं और चौथा होता है हम लेटते हैं। ये सारे दिन में सुबह से लेके रात तक हमारे शरीर की चार अवस्थाएँ होती हैं। तो इन चारों अवस्थाओं के साथ आप चार सुंदर प्रैक्टिसेस ऐड कर सकते हैं। जैसे जब आप चलते हैं तो संकल्प ले लें, अभ्यास ले लें कि मैं फरिश्ता हूँ। जब भी मैं चलूँगा फरिश्ता बन करके चलूँगा। और कभी इसके साथ ऐड कर लें कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान फरिश्ता हूँ, मैं शक्तियों की किरणें फैलाता हुआ चल रहा हूँ। कभी अभ्यास कर लें कि मैं शांति का फरिश्ता हूँ, मैं शांति की तरंगें फैलाता हुआ चल रहा हूँ। कभी मैं आनंद का फरिश्ता हूँ, आनंद की तरंगें फैलाता हुआ चल रहा हूँ। कभी दुख हरता सुख करता फरिश्ता हूँ, सबके दुख हरते हुए सुख देते हुए चल रहा हूँ। लेकिन जब भी मैं चलूं, चलूं मतलब चाहे मैं घर में चल रहा हूँ, चाहे अपने घर से निकल के मार्केट तक जा रहा हूँ, कहीं पे भी चल रहा हूँ, आप कुछ दिन करके देखें, आपका योग निरंतर की ओर बढ़ता चलेगा। जब भी मैं चलूँगा फरिश्ता बन के चलूँगा कि मैं लाइट हूँ, अवतरित हूँ, फरिश्ता हूँ। जब आप बैठेंगे तो बैठते समय आप तीन चार प्रैक्टिसेस कर सकते हैं। जैसे एक प्रैक्टिस, क्योंकि बैठना हम लोगों का ज्यादा होता है, एक प्रैक्टिस मैं आत्मा भ्रिकुटी तख्त पर बैठी हुई हूँ। दूसरी प्रैक्टिस, मैं आत्मा कल्प वृक्ष की जड़ में बैठी हुई हूँ, पूर्वज हूँ, मम्मा बाबा के साथ बैठी हूँ, पूरे कल्प वृक्ष को सकाश दे रही हूँ। तीसरी प्रैक्टिस कर सकते हैं, मैं बाप दादा की गोद में बैठा हुआ हूँ, बाप दादा की गोद में, और बाबा के साथ साथ पूरे विश्व को सकाश दे रहा हूँ। अन्य बैठक भी आप निकाल सकते हैं। जस्ट एक कुछ रचनात्मक युक्तियों की बात है कि आप कैसे अपने आप को निरंतर योग की ओर बढ़ा सकते हैं। तीसरी चीज, जब हम खड़े होते हैं, ये हमारे शरीर की अवस्थाएँ हैं, जब हम खड़े होते हैं तो मोस्टली हम किसी से बात करते हैं या लोगों को आते जाते हुए देखते हैं। तो जब भी आप खड़े हों तो खड़े होकर के जब किसी से बात कर रहे हैं तो आत्मिक दृष्टि की सुंदर प्रैक्टिस कर लें कि मैं आत्मा अपने आत्मा भाई से बात कर रहा हूं, आत्मा को देख रहा हूं। लोग भी आ जा रहे हैं, सभी आत्माएँ हैं, चाहे पुरुष के तन में हैं या स्त्री के तन में हैं, सभी आत्माएँ हैं, अपना अपना पार्ट प्ले कर रही हैं। अब हम सबको वापस चलना है। सुंदर आत्मिक स्थिति बन जाएगी। बाबा ने कहा है जब तुम्हारी आत्मिक दृष्टि नेचुरल हो जाएगी तभी संसार में सभी आत्माओं की दृष्टि तुम चमकते हुए सितारों की ओर जाएगी और प्रत्यक्षता होगी।
कितना इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए। तो जब खड़े होंगे ये प्रैक्टिस कर लें, जब लेटेंगे तो जैसे ही आप लेटते हैं बिस्तर पे तो 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट का वक्त लगता है आपको नींद आने में, उस समय भी आप अभ्यास कर लें कि जैसे मैं ब्रह्मा माँ की गोद में सिर रखकर सो रहा हूँ और प्यारे माता पिता ब्रह्मा बाबा शिव बाबा मुझे ज्ञान की लोरी सुनाते हुए सुला रहे हैं कि बच्चे आज मुरली में क्या सुना, हाँ देखो बाबा तुम्हें ऐसा बना रहे हैं, ऐसा बना रहे हैं, तुम्हें स्वर्ग में ले चल रहे हैं। सुंदर ज्ञान की बातें लोरी सुनते हुए बाबा की गोद में विश्राम करें। आप न केवल जागृत अवस्था में तब योग युक्त हो पाएंगे जिस निरंतर योग की हम बात कर रहे हैं, लेकिन नींद में भी आप योग युक्त रहेंगे। आपकी निद्रा भी योग निद्रा में तब्दील हो जाएगी जब ऐसे सोते हुए अभ्यास करेंगे। कभी ये प्रैक्टिस कर लें, जैसे शरीर रूपी गाड़ी को मैंने बिस्तर पे छोड़ दिया, अब मैं जा रही हूं ऊपर परम धाम में बाबा के पास। देखें जैसे इसे मैंने छोड़ दिया, जैसे हम अपनी गाड़ी को गैराज में छोड़ते हैं उसके बाद हम अपने बिस्तर पे आके सोते हैं ना, ऐसे तो नहीं कि गाड़ी सहित अपने बेडरूम में घुस जाते हैं कि मैं तो जी अपने गाड़ी सहित ही सोऊंगा, <laughs> ऐसा तो नहीं करते ना। हम उसे गैराज में छोड़ते हैं, बेडरूम में आते हैं, सोते हैं। ये भी शरीर हमारा, हम अपने इसे बिस्तर पे छोड़ें, वो गैराज है, और हम चले जाएं ऊपर परम धाम में बाबा के पास, बाबा की छत्र छाया में मैं विश्राम कर रहा हूँ। तो इस संसार की जो दूषित हवा है, जो कई बार होता है ना कि अलग-अलग प्रकार के स्वप्न आ रहे हैं, हम डर जाते हैं, भयभीत हो जाते हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, उसका प्रभाव नींद में भी और जब सुबह उठते हैं तब भी रहता है। रीजन, हम योग युक्त होकर नहीं सो रहे हैं। इसलिए सोते समय ये प्रैक्टिस जरूर कर लें। कभी मैं विष्णु चतुर्भुज हूं, अपना हाथ रखें मस्त अपने सिर पे, ऐसे लेट जाए बिस्तर पे, मैं विष्णु चतुर्भुज। हाँ? जैसे विष्णु जी क्षीर सागर पे विश्राम कर रहे हैं, मैं भी विश्राम कर रहा हूं, निश्चिंत हूं, गीता ज्ञान का सिमरण करते हुए और संसार की सब जो अनिद्रा के रोगी हैं उन्हें सकाश देते हुए, दुखी आत्माओं को सकाश देते हुए हम विश्राम करें। तो ये हमारे मन की एक दिनचर्या हो गई, हो गई ना। सुबह उठने से लेके रात तक या तो हम खड़े होते हैं, या तो हम चलते हैं, या तो हम बैठते हैं, या फिर हम लेटते हैं। इन चारों अवस्थाओं में यदि ये चार सुंदर प्रैक्टिसेस, डिफरेंट प्रैक्टिसेस, आप कुछ और भी ऐड कर सकते हैं, तो यदि आप ये करते हैं तो आप निरंतर योगी हो जाएंगे। आप कुछ दिन इसे करके देखें, एकदम सहज हो जाएगा आपके लिए। साथ ही आप अपने अलग-अलग कर्मों के लिए भी अलग-अलग प्रैक्टिसेस जोड़ सकते हैं। सुबह से लेके रात तक जो भी आपके कर्म हैं, जो भी कर्म करते हैं, जैसे ही हमारी आंखें खुली, बाप दादा को अपने सामने देखा, आप नोट करके इन्हें रख सकते हैं अपने लिए कि मुझे सुबह उठने से लेके रात तक जो भी मेरे कर्म होते हैं, उन अलग-अलग कर्मों में मुझे किस प्रकार से बाबा को याद करना है, किस प्रकार से अपने आप को योग युक्त रखना है। आंखें खुली, बाप दादा मेरे सम्मुख हैं। आईने के सामने जाता हूं, मैं अपने आप को भ्रिकुटी तख्त पर चमकती हुई मणि देखूं।
जब मैं योग कक्ष में बाबा के सामने बैठता हूँ, मैं फिक्स कर लूँ कि 15 मिनट मैं ये प्रैक्टिस करूँगा, 15 मिनट ये करूँगा, 15 मिनट ये करूँगा, मैं फिक्स कर लूँ। मुरली क्लास में जाता हूँ, मैं जैसे अपने सुप्रीम टीचर के सामने बैठा हुआ हूँ और सुप्रीम टीचर मुझे सुना रहे हैं। जब कभी मैं गाड़ी चलाता हूँ, बाबा का मैं आह्वान कर लूँ कि बाबा आए, आपके साथ साथ मैं कंबाइंड होकर के चलूँगा। जब कभी बर्तन धोते हैं या अपने कपड़े धोते हैं तो भी बाबा जैसे बाबा की किरणें ऊपर से मुझ पे पड़ रही हैं और मुझ आत्मा की भी सफाई हो रही है। मैं नीचे सफाई कर रहा हूँ, बाबा ऊपर से मुझ आत्मा की सफाई कर रहे हैं। जब कभी भोजन बना रहे हैं, भोजन खा रहे हैं, तब भी सुंदर प्रैक्टिस, भोजन खाते हुए एक गिट्टी मैं बाबा को खिलाता हूँ, बाबा मुझे एक गिट्टी खिला रहे हैं। ऐसे अलग-अलग कर्मों के साथ आप डिफरेंट प्रैक्टिसेस यदि जोड़ लेंगे, आपको योग युक्त रहना सहज हो जाएगा। लेकिन हाँ, जो बात हमने पहले कही, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस। जितना आप इसका अभ्यास करेंगे, और अभ्यास करना कब सहज हो जाता है? वही प्यार वाली बात आ जाती है, जहाँ प्यार है वहाँ सब सहज हो जाता है। मेरे प्रेमी ने मुझे कहा, जो कहा बस मुझे वो करना है। प्यार है तो पवित्र रहना आसान है, प्यार है तो दिनचर्या को फॉलो करना आसान है, प्यार है तो प्रैक्टिस करना आसान है। इसीलिए प्यार अब तक सबके लिए किया, अपने लिए किया, औरों के लिए किया, अब मुझे उसके लिए करना है। तो ऐसी अपने मन बुद्धि की आप दिनचर्या बना लें। कभी अपनी दिनचर्या को आप चार भागों में बांट सकते हैं। मैं डिफरेंट डिफरेंट आपको बातें रख रहा हूं ताकि आप इस अनुसार अपनी दिनचर्या सेट कर सकते हैं या अपने आप को निरंतर योग युक्त स्थिति की ओर बढ़ा सकते हैं। कभी दिनचर्या को चार भागों में बांट, सुबह चार से आठ हो सकता है, आठ से बारह हो सकता है, बारह से छह, छह से दस हो सकता है। इसमें आप कुछ स्वमान और कुछ अभ्यास ले लें कि इस, इस, इस आर में मुझे ये, ये प्रैक्टिस करनी है। कभी आप उसे थोड़ा सा और दो-दो घंटे वाले भाग में बांट लें, कभी एक-एक घंटे का चार्ट रख लें। चार्ट एक बहुत ही सुंदर तरीका है जिसके आधार पे हम अपने आप को देख सकते हैं, जान सकते हैं कि मेरी योग की स्थिति क्या है, मैं कितना याद करता हूं। जिस याद के लिए कोई ऐसी साकार मुरली नहीं होगी जो रोज आप सुनते हैं जिसमें बाबा याद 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 ना कहते हों। बच्चे चार्ट रखो, जितना याद करोगे उतनी उन्नति होगी, जितना याद करेंगे उतने शक्तिशाली बनेंगे, जितना याद करेंगे उतने ही बाबा की आशाओं को पूर्ण करेंगे, याद करेंगे तो विश्व का कल्याण करेंगे, जितने अशरीरी बनेंगे उतने विश्व को शांति का दान मिलेगा, जितना स्वदर्शन चक्र फिराएंगे उतना संसार को सुख का दान मिलेगा। याद कितनी बाबा याद याद की बातें बार बार कहते हैं।
तो हम इसके लिए विशेष करके चार्ट को बेस जरूर बनाएं। घंटे घंटे का चार्ट भी रख सकते हैं आप, हर घंटे में मैं कितना याद में रहता हूं, चार्ट बना लें अपने लिए। इस घंटे में मुझे ये, और उस, उसमें आप ये प्रैक्टिस कर सकते हैं। हर घंटे के लिए एक एक स्वमान, बाबा ने बहुत सारे स्वमान हमें दिए हुए हैं, एक एक स्वमान एक एक घंटे के लिए सेट कर लें, उनके साथ एक सुंदर अभ्यास रख सकते हैं कि इस स्वमान का मुझे ऐसे अभ्यास करना है, तो आप देख पाएंगे कि इस घंटे में मैंने कितना इस चीज का अभ्यास किया, और नवीनता बनी रहेगी। देखिए, याद एक ऐसी चीज है जिसमें नवीनता की भी आवश्यकता होती है। रोज रोज जैसे आप भोजन, एक ही भोजन खाओ तो कई बार उसमें एक नहीं होता है कि यार रोज क्या, मुझे कुछ नया चाहिए, हाँ एक नई सब्जी बनाओ, हाँ कल ही तो आलू बनाया था, आज फिर से तुमने आलू बना दिया <laughs> नहीं तो चलो आज आलू बनाया है, कल भिंडी बना ले, अगले दिन पत्ता गोभी बना ले, कुछ इस, इस प्रकार की वेराइटी होती है, हमें अच्छा लगता है। तो याद में भी एक वेराइटी आ जाएगी कि हर घंटे के लिए आप एक स्वमान ले सकते हैं। कभी आप संबंधों को ले सकते हैं, सुबह से लेकर रात तक मुझे संबंधों को, क्योंकि बाबा हमेशा ही जब कभी निरंतर याद की बात आती है संबंधों को विशेष अंडरलाइन करते हैं, अलग-अलग संबंधों की सुंदर अनुभूति की बात हो सकती है। सुबह उठते ही जैसे सदगुरु ने मुझे जगाया, वरदान दिया, सुप्रीम टीचर ने मुझे पढ़ाई पढ़ाई, माँ मुझे जैसे भोजन करा रही हैं, हाँ, पिताजी जैसे मेरी उंगली पकड़ के सारे दिन मुझे चला रहे हैं, मुझे इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं, ये करो ये ना करो, रात को फिर से जैसे मैं, तो अलग-अलग संबंधों की भी अनुभूति आप कर सकते हैं। ये भी हमारे लिए एक सुंदर होमवर्क है कि कैसे हम अलग-अलग संबंधों से बाबा को याद कर सकते हैं। या फिर सारे दिन के लिए हम कुछ प्रैक्टिसेस, एक ही प्रैक्टिस को ले सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आज सारे दिन मुझे साथी और साक्षी की स्थिति का सुंदर अभ्यास करना है, बाबा के साथ रहना है और साक्षी होकर सबको देखना है, ड्रामा को देखना है, अपने पार्ट को देखना है, उसके साथ रहते हुए, उसके साथ। ये भी एक सुंदर प्रैक्टिस हो सकती है। सारे दिन आप इसकी गहराई में उतर सकते हैं। कभी एक सुंदर संकल्प ले सकते हैं जिसको हम लोगों ने पिछले वर्ष भी एक बहुत ज्यादा अभ्यास में लाया, क्योंकि ये हमारे प्रोजेक्ट में था, बाबा होते तो, बाबा होते अभी तो क्या करते, बार-बार इसे चेक करें। जैसे बाबा ने कहा था अपनी मुरली में कि ब्रह्मा बाबा को अपने सामने देखते हुए अपने नयनों में समा करके ये चेक करो कि बाबा होते तो क्या सोचते, क्या बोलते, क्या कर्म करते, कैसे योग करते, कैसे चलते। तो ये भी हमारे लिए एक सुंदर योग का अभ्यास है। यह हमें निरंतर योग की ओर ले चलने वाला है। बाबा जैसे निरंतर योग युक्त रहते थे, और उसी में एक सुंदर बात जो बाबा किया करते थे, हर लौकिक चीज को अलौकिक में बाबा चेंज कर देते थे, ट्रांसफॉर्म करते थे।
गाय को देखा, बाबा उठाते थे, देखो गाय कैसे जुगाली करती है ना, हम भी गाय की तरह सुंदर ज्ञान की, जैसे वो घास खा के जुगाली करती, हम भी ज्ञान घास खा के जुगाली करें। फ्लाइट, बाबा एरोप्लेन देखते थे, कहते थे देखो ऐसे तुम्हारी उड़ती कला होनी चाहिए। बाबा झाड़ देखते थे, कहते देखो कल्प वृक्ष है ना, जैसे कल्प वृक्ष की याद दिलाता है, तुम भी कल्प वृक्ष के नीचे बैठे हो, तपस्या कर रहे हो। कोई भी चीज देखें, ये भी हमें योगयुक्त करने वाला है। लौकिक चीज को लौकिक दृष्टि से ना देखें, अलौकिक दृष्टि से देखें, जैसे बाबा देखा करते थे। तो एक दिन के लिए भी प्लान हो सकता है कि मैं हर लौकिक चीज जो भी मुझे दिखाई दे रहा है, टेबल है, कुर्सी है, लाइट है, माइक है, जो भी चीजें मुझे दिखेंगी, आज मैं उसे ज्ञान युक्त रूप प्रदान करूंगा। एक नूतन बात हो जाएगी आपके साथ कि आप अलौकिक हो जाएंगे। बाबा के साथ रहें और उन्हें टर्न करते जाएं, चेंज करते जाएं, आपको आनंद आएगा। फिर वो लौकिक चीज आपको बांधेगी नहीं, वो अलौकिक हो जाएगी। कभी आप एक दिन के लिए, पूरे दिन के लिए अभ्यास कर लें, my room या my home, एक बहुत सुंदर कॉन्सेप्ट है। एक अपने लिए घर बना लें कहीं पे बहुत अच्छा सा, किसी पहाड़ पे हो सकता है, किसी जंगल में हो सकता है, कोई बहुत ही सुंदर, जैसे नहीं मेरे स्वप्न का घर, मेरे स्वप्न का एक रूम, एक ऐसा रूम जहां सारे दिन मैं बाबा के साथ रहूंगा। मैं बाबा को वहां इनवाइट करूं और बाबा को अपना पूरा घर दिखाऊं कि बाबा देखिए ये आपके लिए मैंने ये बनाया है, ये बनाया है, वहीं बाबा के लिए कुछ बनाएं, बाबा को खिलाएं, बाबा से बातें करें, जो भी रूह रिहान करनी है, जो भी बाबा से पूछना है, जो भी सुंदर अनुभूति करनी है, फुल डे मैं और बाबा। इसलिए ये भी करें निरंतर योग के लिए, मुझे लगता है बहुत सुंदर होगा। एक दिन या तीन दिन, हफ्ते तो में भी ज्यादा हो जाता है, किसके लिए संभव है किसके लिए नहीं है, लेकिन पूरे पूरे एक दिन, जिसको बाबा कहते हैं ना भट्टी में बैठ जाओ, मैं और बाबा, कोई और संकल्प नहीं, कोई और व्यक्ति नहीं। जैसे बाबा कहते हैं कि पहले पहले सात दिन लोगों को कोर्स कराया जाता था, तो सात दिन भट्टी में बिठा देते थे कि और कुछ याद नहीं आना चाहिए। यदि कुछ याद आ जाता था तो फिर से उनकी भट्टी शुरू हो जाती थी। तो यदि हम ये कर सकें तो जरूर करें, जो भी भाई बहनें आप में से कर सकते हैं। एक दिन completely underground, my room, my home, मैं वहां चला जाऊं। जैसे होते हैं ना लोग, कई लोग, कईयों के फार्म हाउस होते हैं, तो वो लोग अपने शहर में रहते हैं, थक जाते हैं, फिर जाके अपने फार्म हाउस में चले जाते हैं, एक दिन, दो दिन, तीन दिन फार्म हाउस में रहते हैं और फिर वापस आते हैं। मैं अपने उस घर, अपने उस रूम में चला जाऊं और वहां बाबा के साथ गहराई से रहूं। कभी ये प्रैक्टिस कर सकते हैं जो बाबा कहते हैं ड्रिल की तरह, मैं और मेरा, दो शब्द बाबा कहते हैं। सारे दिन में जब भी मैं शब्द यूज करूंगा, मैं किसी स्वमान के साथ यूज करूं, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूं, मैं विजयी रत्न हूं, मैं ईश्वरीय संतान हूं, मैं विश्व कल्याणकारी हूं, मैं ये हूं। तो जब भी मैं शब्द यूज किया, अपने उस स्वमान में स्थित हो जाएं, देखें कि मैं कौन हूं।
मैं ये हूँ। और जब भी मेरा शब्द यूज किया कि ये, ये मेरी घड़ी है या ये मेरा बिस्तर है, ये मेरा रुमाल है, मेरा शब्द आते ही मैं पहुँच जाऊँ बाबा के पास। मेरा कुछ नहीं, मेरा बस बाबा, बस बाबा, बाबा। तो सारे दिन यदि मैं और मेरे को, देखिए छोटी-छोटी चीजें हैं, युक्तियाँ हैं, लेकिन मैं और मेरे के साथ मैं निरंतर योग युक्त हो सकता हूँ। वैसे ही ड्रिल कर लें, और भी बाबा हमें ड्रिल सिखाते हैं, पाँचों स्वरूपों की ड्रिल सिखाते हैं। और ड्रिल है साकारी, आकारी, निराकारी, अलंकारी। मैं ये ड्रिल की प्रैक्टिस करूँ, जितनी बार करूँ मैं अपने उन स्वरूपों में स्थित होता चला जाऊँगा। और ड्रिल कर लूँ, एक और नूतन तरीका है ड्रिल का, योग की विधि का, three S. Three S. First S मैं self, soul. Second is supreme soul, Shiv Baba. और थर्ड is मेरी सराउंडिंग, जिसे मुझे सकाश देना है। तो कभी ये कर लें, सेल्फ वन कहा, सेल्फ में स्थित हो गया थोड़ी देर, टू कहा सुप्रीम सोल पे, शिव बाबा पे स्थित हो गए, उनसे एनर्जी ली। थ्री कहा जो भी मेरी सराउंडिंग में है उन सबको मुझे सकाश देना है, चाहे सामने है चाहे विश्व में कहीं पे भी है। ऐसी हम ड्रिल की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। कभी बाबा का आह्वान कर लें, जैसे श्री कृष्ण जी सारथी बन करके अर्जुन के साथ साथ थे और वो उन्हें निर्देश दिया करते थे कि अब तुम ये करो, तुम ये करो, तुम ये अस्त्र चलाओ, वो अस्त्र चलाओ, इसके साथ तुम्हें ऐसे युद्ध करना है, क्या धर्म है क्या अधर्म है, सब कुछ श्री कृष्ण जी उन्हें बताया करते थे उनके रथ पर सवार होके। तो एक योग की नूतन विधि ये भी हो सकती है, क्रिएटिव विधि। कभी हम बाबा का आह्वान कर लें कि इस रथ में बाबा भी आके बैठ गए हैं मेरे साथ और वो मुझे बता रहे हैं कि तुम्हें क्या देखना है, क्या नहीं देखना है, क्या सुनना है, क्या नहीं सुनना है, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, क्या धर्म है और क्या अधर्म है, इस समय तुम्हारा कर्तव्य क्या है, तुम्हें क्या करना चाहिए। बाबा यहाँ बैठ के, मेरे रथ में बैठकर मुझ अर्जुन को डायरेक्शन दे रहे हैं, मुझे सिखा रहे हैं, मुझे बता रहे हैं, मुझे परफेक्शन की ओर ले चल रहे हैं। और यदि वो मेरे साथ हैं तो इस महासंग्राम में, इस महाभारत में मेरी जीत निश्चित है। ये भी हमें निरंतर योग युक्त कर देगा। जैसे बाबा कह रहे हैं कि सारे कल्प तो तू अकेला, मतलब लोगों के साथ रहेगा ना, मनुष्यों के साथ रहेगा, थोड़ा तो समय है इस संगम युग का, मेरे साथ भी तो वक्त बिताना। मैं तेरे साथ रहना चाहता हूँ, तेरे पास रहना चाहता हूँ, तेरे साथ बैठ के बातें करना चाहता हूँ, तुम्हें देखना चाहता हूँ, तुम्हें कुछ सिखाना चाहता हूँ, तुम्हारा श्रृंगार करना चाहता हूँ, मुझे भी तो वक्त दो ना। हाँ?
ऐसे हम दिल से हाँ, बाबा के साथ बहुत सुंदर रूह रिहान किया करें। तो योग की विविध चीजें जो हैं उन्हें हम अपनी दिनचर्या में रखें, चाहे रूह रिहान हो, चाहे ड्रिल्स हो, चाहे फरिश्ता स्थिति हो, अंतर्वाहक शरीर के साथ सकाश देने की बात हो, अलग-अलग गुणों की अनुभूतियां हो, शक्तियों की अनुभूतियां हो, सर्व संबंधों की अनुभूतियां हो, हम अध्ययन जरूर करें। आप अव्यक्त मुरलियों का अध्ययन जो आप लोग कर रहे हैं, नित्य आपको नए-नए विजन, नए-नए अभ्यास मिलते होंगे। आप व्यक्तिगत रूप से भी किया करें और साथ ही अव्यक्त जो संदेश हैं बाबा के, उसकी भी बुक बनी हुई है, मैं कहूंगा कि आप उसका भी जरूर अध्ययन करें। बहुत सुंदर सुंदर डीप ऐसे ऐसे सुंदर विजन हैं, ऐसे ऐसे सुंदर अभ्यास हैं जो आपको एकाग्र कर देंगे, जो आपको नवीनता देते रहेंगे योग में, और आपका योग निरंतर होता चलेगा। कभी आप एक अव्यक्त मुरली भी उठा लें, रैंडमली खोलें, उसका एक पैरा पढ़ें, अभ्यास करें, फिर से एक पैरा खोलें, मतलब उसको अभ्यास करें, एक पेज पढ़ के या एक पैरा पढ़ के, रैंडमली आप ऐसा भी कर सकते हैं। ये भी एक बहुत सुंदर योग की हमारी युक्ति हो जाती है। कभी हम कहते हैं ना कि आज कुछ करने का कुछ ऐसा मन नहीं हो पा रहा है, तब आप ये कर सकते हैं। जब आपका खुद से योग ना हो रहा हो, आप कोई अव्यक्त मुरली उठाएं, रैंडमली खोलें कि बाबा मुझे इस समय क्या कह रहे हैं, किस अभ्यास के लिए प्रेरित कर रहे हैं। एक पैरा पढ़ा, प्रैक्टिस की, एक पैरा पढ़ा, प्रैक्टिस की, रैंडमली खोल के आप ये भी करके देखो, आपको बहुत आनंद आएगा। तो बहुत सारी दुआएं और शुभकामनाएं। विषय तो बहुत डीप है और आप लोगों ने विषय भी बहुत गहन चुना है, और खुशी मुझे इस बात की है कि लास्ट आते हुए भी हमें फास्ट जाना है, फर्स्ट आना है। ये आपके अंदर एक उत्साह है, उमंग है, और आपके जो बड़े भाई बहन हैं जो आपको निरंतर प्रेरित करते हैं, चाहे संतोष भाई हैं, राखी बहन है, अन्य भी भाई बहनें होंगे जो आपको निरंतर इस ओर आगे बढ़ा रहे हैं, मैं उन्हें भी साधुवाद के वो पात्र हैं, धन्यवाद दूंगा जो बाबा के नए नए बच्चों को इतने सुंदर तरीके से आगे लेकर के चल रहे हैं। तो आप खूब आगे बढ़ें, बहुत उन्नति करें, सारे विश्व को सकाश देते हुए बाबा की सर्व आशाओं को पूर्ण करें और बाबा को प्रत्यक्ष करें। ऐसी दिल की शुभकामनाएं हैं। भले आप अंत में आए हैं, लेकिन बाबा हमेशा कहते हैं कि last so fast so first मेरे बच्चे जाएंगे, लास्ट भले आएंगे लेकिन फर्स्ट में आएंगे। और विजय माला में भी बाबा ने कहा है अंत तक लास्ट में आने वाले बच्चों के लिए सीट खाली रहेगी। तो आप में से सभी उसमें है ना, मैं आपके हाथ तो नहीं देख पा रहा हूँ, फिर भी हाथ उठा के जरूर बता दें कि आप सब हैं ना, आपको सभी को उमंग उत्साह है। हाँ, मुझे हाथ दिखाई दे रहे हैं। निश्चित रूप से आप सब आए मधुबन से, बाबा की ओर से, सब मधुबन निवासियों की ओर से ढेर सारी दुआएं और शुभकामनाएं। ओम शांति।
मधुर रागिनी सा तेरा प्यार बाबा, शीतल चांदनी सा तेरा प्यार बाबा, मधुर रागिनी सा तेरा प्यार बाबा, शीतल चांदनी सा तेरा प्यार बाबा। निर्मल सी गंगा उज्जवल सी यमुना, निर्मल सी गंगा उज्जवल सी यमुना, परम पावनी सा तेरा प्यार बाबा, मधुर रागिनी सा तेरा प्यार बाबा, शीतल चांदनी सा तेरा प्यार बाबा। तेरी आभा है सौरभ बिखेरे हुए, तुमको देखा तो बाबा हम तेरे हुए। तेरी आभा है सौरभ बिखेरे हुए, तुमको देखा तो बाबा हम तेरे हुए। खुशियाँ मिली है, खुशियाँ मिली है बेशुमार बाबा, मधुर रागिनी सा तेरा प्यार बाबा।